Hello friend, welcome to my YouTube channel SUSHANT CIVIL VLOG। आज का जो लोकेशन है वो कटहल मोड़ से दो से तीन किलोमीटर दूर है, रिंग रोड पार करके। और आज मैं आपको दिखाऊंगा कि कॉलम का कॉलम कैसे खड़ा किया गया है। तो ये रवि का साइट है, तो चलते हैं आगे देखते। तो चलिए आगे मैं दिखा रहा हूँ आपको। तो ये है वो साइट जहाँ पे मैं आपको ले करके आया हूँ। और यहाँ पे आप देखेंगे तो कॉलम जो है वो प्लेसमेंट हो चुका है कॉलम का, और नीचे का जो फुटिंग है वो ढल चुका है। ठीक है, तो चलिए काम काफ़ी तेज़ी में है, स्टार्ट किया जा चुका है। और यहाँ पे आप देखेंगे तो फाउंडेशन फुटिंग जो है वो पाँच पाँच बाई पाँच का यहाँ पे दिया गया है, पाँच बाई पाँच का। और जो रॉड है वो सिक्सटीन एम एम का, फोर डाया फोर जो है वो सिक्सटी सिक्सटीन एम एम का है, और वन टू है वो बारह एम एम का है। ठीक है, तो दस बाई पंद्रह इंच का ये कॉलम है। डिस्टेंस काफ़ी ज़्यादा होने के कारण से यहाँ पे जो कॉलम का रॉड जो है वो बढ़ाया गया है उसका डाया को। तो चलिए आगे दिखाते हैं। तो यहाँ पे भी देखेंगे कि लगभग सभी पाँच बाई पाँच का फाउंडेशन यहाँ पे दिया गया है, और नीचे से जो वाल है वो यहाँ पे construction किया गया है, जो कि आप यहाँ देख रहे हैं। तो ये लगभग आपको थर्टीन फोर्टीन हंड्रेड स्क्वायर फीट में ये आपका construction हो रहा है। तो देखिए वीडियो में बने रहिए, और इसका इसका जो लास्ट है वो मैं आपको दिखाऊंगा फाइनल बनने के बाद, स्टेप बाय स्टेप करके जो भी आगे construction होते जाएगा वो मैं आपको वीडियो के थ्रू आपको दिखाते जाऊंगा। अगर आप भी घर का नक्शा वगैरह बनाना चाहते हैं तो हमें संपर्क कर सकते हैं। मेरा नंबर या ईमेल आईडी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा या अबाउट में मिल जाएगा, तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। मैं Ranchi के लिए या झारखंड Ranchi से थोड़ी पचास किलोमीटर की दूरी पे मैं काम करता हूँ। ठीक है, तो यहाँ पे देख रहे हैं सेफ्टी टैंक बन चुका है, जो कि यहाँ तो सात फीट आठ आठ फीट हाइट पे है, और ये तीन से चार फीट और जाएगा ऊपर। ठीक है, तो काफ़ी बड़ा साइज में है सेफ्टी टैंक। तो ये है पीछे का पोर्शन। पीछे जो है रॉड जो है वो चार रॉड दिया गया है, काफ़ी कम डिस्टेंस था, तो दस बाई दस का ये कॉलम है।
तो यहाँ से आप देख देख सकते हैं इसका व्यू। दस बाई पंद्रह का लगभग सभी का कॉलम दस बाई पंद्रह का, तीन कॉलम है वो दस बाई दस इंच का रखा गया है यहाँ पे। और बोरिंग के लिए यहाँ बोरिंग किया गया है, ये आपका समरसेबल और बोरिंग यहाँ पे किया गया है। दो हज़ार करीबन आठ डिसमिल का ये प्लॉट है, तो इसमें थर्टीन तेरह सौ पचास स्क्वायर फीट में ये पूरा प्लान बनाया गया है। तो आगे मैं आपको इसका डिज़ाइन भी दिखाऊंगा किस प्रकार से प्लान किया गया है। अभी आप थोड़ा सा इसको सस्पेंस में रखिए, ठीक है। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you, have a nice day.